हेलो फ्रेंड्स, मैं Samrat Sir. आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि प्रोविजनल कब का बना होना चाहिए। अगर आपके पास मूल प्रमाण पत्र नहीं भी है और आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट है तो बिना मूल प्रमाण पत्र के प्रोविजनल से काम चल जाएगा। इस संबंध में नोडल अधिकारी के बयान को जान सकते हैं कि बोले अधिकारी, प्रोविजनल एक साल के लिए ही वैलिड होता है। अगर 31 मार्च 2016 के पहले का प्रोविजनल जारी है तो वे छात्र पुनः संबंधित विश्वविद्यालय में जाकर ओरिजिनल या नया प्रोविजनल प्रमाण पत्र प्राप्त कर ला सकते हैं। 8 अगस्त को उनकी काउंसलिंग हो जाएगी। SP Sinha nodal officer. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जिसका प्रोविजनल 31 मार्च 2016 के पहले का है तो उसका जो है प्रोविजनल पर काउंसलिंग नहीं होगा। अगर 31 मार्च 2016 के बाद का है तो उसका काम जो है प्रोविजनल पर भी चल सकता है। बहुत ऐसे छात्र है जिसका मूल प्रमाण पत्र कॉलेज में नहीं आया है या यूनिवर्सिटी में भी अभी तैयार नहीं हुआ है। तो आप लोग क्या कीजिए कि लेटर फॉरवर्डिंग करा करके यूनिवर्सिटी चले जाइए और वहाँ पर आपको मूल प्रमाण पत्र अगर आपका बन गया है तो आपको प्राप्त हो जाएगा। अगर आपका मूल प्रमाण पत्र नहीं बना है तो आपको एक लेटर पैड बना करके दिया जाएगा, जिसके आधार पर आप काउंसलिंग में सम्मिलित हो सकते हैं। अगर यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस प्रकार की न्यूज़ हेतु मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।